तो विश्वालाइज करें देखें कि परमात्मा ने आपके सर के ओपर अपने वरदानी हस्त टिकाए और आपको वरदान दिया बच्छे मास्टर सर्वशक्तिमान भव मास्टर सर्वशक्तिमान गर्थ क्या है सबसे पहले तो यह जान ले यह affirmation, यह स्वामान जितने भी affirmations आप जानते हैं सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है क्यों? क्योंकि परमात्मा को सर्व शक्तिमान कहा जाता है और हम सब उनकी संताने हैं तो हम स्वैम को कह रहे हैं कि मैं master सर्व शक्तिमान हूँ अर्थात जो शक्ति मेरे परम पिता के पास है वो शक्तियां मेरे पास भी हैं अर्थात मैं अपने मन को यह order दे रहा हूँ कि मेरे मन जो शक्तियां तुम छुपाए बैटे हो सब को जगा दो तो master सर्व शक्तिमान सबसे powerful affirmation है स्वैमान है इसका प्रयोग हमी करना है master सर्व शक्तिमान अर्थात मैं बहुत शक्तिशाली हूँ या मैं बहुत शक्तिशाली मन का मालिक हूँ यह हुआ दूसरा वर्दान होगा वैसे आप कोई भी वर्दान ले सकते हैं मन चाहा वर्दान जैसा आप चाहते हैं लेकिन अभी फिलाल जो हम आपको बता रहे हैं, वो आप समझ सकते हैं. दूसरा स्वमान है सदा सुखी भव, सुखी भव, तो विश्वलाइस करना है थोड़ा सा, कि सुख स्वरूप, यानि कोई व्यक्ति सुखी हो, जिसे सच्चा सुख कहते हैं न, वो टेंपरेरी नहीं, सुखी हो व्यक्ति कैसा दिखता है, और तीसरा, शान स्वरूप भव, ठीक है, अब ये तीन वर्दान लेकर इन्हें विश्वलाइस करना है, क्यों विश्वलाइस करना है, सिर्प रठना नहीं है, विश्वलाइस करना है, पहले तो देखना है सामने, कि परमात्मा के मस्तक से, शक्तिशाली किरने मेरे उपर पढ़ रही है, जैसे मानो इनकी तले आप बैठे हैं और आप स्नान कर रहे हैं, उनकी किरने आपके उपर पड़ रही हैं, और एक किरने सीड मेरे अंदर समा रही हैं, और रिपीट करें, इस किरनों के नीचे स्नान करते हुए, कि मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ, रिपीट करें, चार पाच बार, म मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ, मैं सर्व शक्तिमान की संतान हूँ, इसलिए मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ, मैं बहुत शक्तिशाली मन की मालिक हूँ, ऐसे बात करने से क्या होता है, छिपी हुई मन की शक्तियां जाकती हैं, चीगे? दूसरा मैं बहुत सुखी हूँ सुख मेरा नेचर है मैं आत्मा हूँ ही बहुत सुखी मैं आत्मा बहुत सुखी हूँ ठीक है और फिर शान्स वरूप हूँ अब मुझे विश्वलाइज करना है हर एक affirmation को क्यों विश्वलाइज करना है क्योंकि मेरे मन की भाषा ही visualization है मतलब color, music and image इन तीनों चीजों को मिलाओ यही मन की भाषा है और इन तीनों को मिलाएं तो वीडियो बनता है देखिए जो हम TV देखते हैं TV देखते हुए हम जानते हैं कि वो नाटक चल रहा है फिर भी हम भावुक होते हैं यानि हमारा मन उस पर react करता है क्यों? तो हमारा मन जैसे hypnotize हो जाता है बंधी एकदम चुप हो जाती है तो अगर आप जो भी affirmation ले रहे हैं उससे अगर आप visualize करें तो आपका काम हो गया जो भी जीवन में चाहते हैं ध्यान रहे पहले तो चाहाना क्या है जीवन में? अच्छा ही चाहना है यह नहीं कि इन शक्तियों को खलत वे में प्रयोक करने लग जाए तो काम नहीं बनेगा आप सफल होना चाहते हैं जिसमें आप चार लोग की मदद कर पाएं आप उन्हें सुख दे पाएं उन्हें शान्ती दे पाएं उन्हें आगे बढ़ा पाएं उनका आध्यात्मिक उत्थान कर सकें यह हमारे जीवन के मोटिव होने ही चाहिए मन की भाषा है विश्वलाइजेशन जैसे मानिए आप किसी विक्ती से बात कर रहे हैं उससे आप इंगलिश में बात कर रहे हैं लेकिन उसे इंगलिश समझ में नहीं आती है तो आपकी तरफ वो कैसे देखेगा उसे कुछ समझ में नहीं आएगा न वैसे ही मन की भाषा है विश्वलाइजेशन अगर हम मन को विश्वलाइस करके नहीं दिखाते हैं तो मन की कुछ समझ में नहीं आता है जैसे मानों मैं मन से कहा रहा हूँ कि मैं मास्टर सर्वशक्ति मानूं या मैं कहा रहा हूँ कि हे मेरे मन तुम बहुत शक्तिशाली हो लेकिन मैं विश्पलाइस करके नहीं दिखा रहा हूँ कि मास्टर सर्वशक्ति मान कैसा होगा अगर कोई मास्टर सर्वशक्ति मान है मतलब क्या इसका अर्थ सर्वशक्ति मान भगवान की वो संतान है कोई भगवान की संतान हो उसका चलना, उठना, बैठना, हसना, कारे करना, कैसा होगा? सोच ये भागवान कैसे होते हैं, उनसे सिमिलर होगा? उनसे मैच करता होगा? कुछ हद तक तो, तो हमें वो विश्वलाइज करना है, कि मैं सब को शान्ती, सब को सुख देता हूँ, सब की मदद करता हूँ, जो दूसरे सफल होते हैं, तो मुझे बहुत खुशी होती है, मुझे किसी से कोई इरशा रही होती है, उस तरह का मेरा नेचर होना चाहिए, तो मैं मास्टर सरुशक्ति मान हूँ, तो मुझे विश्वलाइज करके दिखाना है, मान लीजिए कि हमें इरशा होती है, कोई सफल होता है, हमें इरशा होती है, हम चाहते हैं नहीं लेकिन फिर भी होती हैं, में तो मैं विश्वलाइस करके दिखाना है मन को कि मैं आत्मा बहुत सुखी हूँ जब कोई सफल होता है तो मुझे बहुत खुशी होती है तो मुझे विश्वलाइस करके दिखाना है मानिए मेरे ऑफिस में कोई सफल हो रहा है मुझसे आगे बढ़ रहा है तो मुझे बहु होना है मान लीजिए आपकी यादाश कमजोर है पहले तो चेक कीजिए यादाश कमजोर है क्योंकि अक्सर हम उन बातों को याद रखते हैं जो important होती है मानिए जैसे यह जिने मेरा मन महतपूर्ण मान लेता है जैसे मानो किसी ने आपको कुछ ऑफिस में बुरा भला बोल दिया हो या घर में कुछ ऐसी बात बोल दियो जो चुबने वाली आपको लगी हो आपके नीचर के हिसाब से उसे आप नहीं भूलते हैं दस वर्षबात भी आपको याद रहती है लेकिन एक चाबी कहा रखिया भूल जाते हैं यहाँ पर depend करता है कि मैं किस चीज़ को important समझता हूँ या फिर कोई चीज ऐसी होती जो अदभूतिया अजीब होती है पेकूलियर होती है दिखने में भी तो वो हमें याद रहती है मानो कोई गाही सडक से जा रही है उसको तीन सींग हो तो आप उसे नहीं बोलेंगे तो इस तरह से जो चीज़ अजीब दिखती है वो में याद आदाश कमजोर है मैटर यह हैं कि मेरे लिए important क्या है राइट कई बार እ Nous चोटी बातों को भूरे जाते हैं क्यूकि हम और महत्तपूर्ण समझते नहीं हैं फिर हम कहने भी लगते आ हैं मेरी आदाश कमजोरENCE मेरी याददाश कमजोर है अंजाने में हम अपने माइंड को ये एफिमेशन देते रहते हैं कि मेरी याददाश कमजोर है देखिएगा जब हम कहते हैं कि मेरी याददाश कमजोर है अंजाने में देखना मेरी इंटलेक्ट विश्वलाइस कर जाती है मन के सामने कि जिस वेक् पहले ये समझें कि मेरी आदाश कमजोर नहीं है, मैं स्मृती स्वरूप हूँ, मेरी स्मृती बहुत अच्छी है, मुझे सब कुछ याद रहता है, मैं बहुत शक्ति शाली मन की मालिक हूँ, मैं मास्टर सर्व शक्ति मान हूँ, मेरी आदाश बहुत अच्छी है, पहले तो ये कभी भी घलती से नहीं कहना है कि मेरी आदाश कमजोर है वरना कमजोर होती चले जाए।